Good afternoon students, maths by Das sir YouTube channel पर मैं Das sir आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज reasoning में आपके लिए लगातार चल रहा है, जिसमें हम लोग आज direction sense test का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और लास्ट में आपके लिए इसी पर बेस्ड एक प्रैक्टिस क्वेश्चन रहेगा जिसका आंसर आप हमें कमेंट में बताइएगा। स्टूडेंट्स, अगर आप NTSE stage 1, olympiad, SSC, CGL, CHSL, RRB, NTPC या फिर IBPS clerk exam का प्रिपरेशन करते हैं तो ये सेशन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चंस अपकमिंग एग्जाम में ज़रूर ही आएगा और लगातार आते भी रहा है। तो स्टूडेंट्स, direction sense test का आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। आप इसे ध्यान से समझिए और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के बीच इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और 3 पीएम में हमसे रेगुलर वे में, में, वे में आप लोग जुड़िए, क्योंकि ये 3 पीएम पर ऑलमोस्ट डेली इस तरह का सेशन आपके लिए हम लोग लाइव लेके आ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन है, point P is 9 metre towards the east of point Q. Point P is 9 metre towards the east of point Q. Suppose कीजिए कि ये पॉइंट Q है, ये आपका पॉइंट Q है, पॉइंट Q है, पॉइंट Q से 9 मीटर ईस्ट में, 9 मीटर ईस्ट में, ये देखिए 9 मीटर लिख देते हैं यहाँ पे, 9 मीटर ईस्ट में, या फिर थोड़ा सा और आगे ले जाते हैं, 9 मीटर ईस्ट में क्या चीज़ है, तो पॉइंट P है। Point P is 9 metre towards the east of point Q, यानी कि Q के ईस्ट में, Q के ईस्ट में, देखिए ईस्ट direction है, में 9 मीटर है। नेक्स्ट लाइन बोल रहा है point R is 5 metre toward the south of point P. Point P के साउथ में 5 मीटर, ये 5 मीटर है, साउथ में पॉइंट आर है, पॉइंट आर है। मतलब टू द पॉइंट बनाना है और समझते हुए बनाना है। अगर किसी भी तरह का परेशानी आ रही है, अगर आप direction sense test इससे पहले नहीं पढ़े हैं तो आप हमें कमेंट में बताइए, आपको, आपके लिए कंप्लीट सेशन लेके आएंगे जिसमें, जिसमें अच्छे तरीके से और एकदम बेसिक लेवल से इसको एक्सप्लेन करेंगे। बाय द वे, ये इजी सेशन है, इजी चैप्टर है, आप आसानी से समझ जाइएगा। अगर किसी तरह का प्रॉब्लम आता है तो फिर ये बताइएगा। नेक्स्ट देखिए, बोल क्या रहा है, point R is 5 metre toward the south of point P, point S is 3 metre toward the west of R. R के वेस्ट में, आर के वेस्ट में, वेस्ट में कौन सा पॉइंट है? एस है। S is 3 metre, 3 metre toward the west of R. Next बोल रहा है point T is 5 metre toward the north of point S. 5 metre आ गए हम लोग, यानी वापस यहीं पहुंच गए। यहाँ पे टी है, टी है 5 मीटर, यानी ये 3 मीटर हो गया। तो ये डिस्टेंस कितना बच गया? ये डिस्टेंस हो जाएगा 6 मीटर, ये डिस्टेंस हो जाएगा 6 मीटर। आगे बोल रहा है point V is 7 metre toward the south of point S. Point V is 7 metre, 7 metre, point V is 7 metre, 7 metre toward the south of point S, sorry south बोल रहा है, toward the south of point S. Point S के साउथ में 7 मीटर है, पॉइंट भी 7 मीटर है, तो साउथ बोला है, नीचे आएंगे, साउथ में 7 मीटर है। अब देखिए ये इसका स्टेटमेंट के बेसिस पे डायग्राम बन गया है। अब हम लोग देखेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या पूछा है। बोल रहा है if a person walks in a straight line, अगर एक पर्सन स्ट्रेट लाइन में वॉक करता है from eight for 8 metre towards west from point R, point R से वेस्ट में 8 मीटर, तो वेस्ट में अगर ये 8 मीटर चलेगा पॉइंट आर से, तो ये जो है सो एस को क्रॉस करते हुए यहाँ पर पहुँच जाएगा। Which of the following point would he cross the first, सबसे पहले किसको क्रॉस करेगा अगर वेस्ट में 8 मीटर चलेगा तो डेफिनेटली एस को क्रॉस करेगा। S is your answer, S is your answer, D आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट बोल रहा है which of the following points are in straight line, कौन सा पॉइंट स्ट्रेट लाइन में है। तो आप देखिए कि टी एस और वी, टी एस और वी स्ट्रेट लाइन में है, T S and V are in straight line, T S and V are in straight line, so option E S V T, S V T, option E is your answer. तो स्टूडेंट्स ये था मैट 2013 में ऑलरेडी ये क्वेश्चन आ चुका है, कॉर्पोरेशन बैंक पीओ में भी ये क्वेश्चन आ चुका है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस तरह ही, इसी तरह का क्वेश्चन आजकल एग्जाम में आ रहा है और आपको इस तरह के क्वेश्चन को लगातार प्रैक्टिस करना चाहिए। तो अब आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन डिस्प्ले हो रहा है जिसका आंसर आप हमें कमेंट में करके बताइए कि आंसर क्या होगा। स्टूडेंट्स लगातार इसी तरह का सेशन अपलोड हो रहा है इस चैनल पे। इसी तरह के लगातार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और नेक्स्ट क्लास हम लोग मिलेंगे कुछ important new tricks and technique के साथ। Thank you very much students, all the best for your exam.